ये आज का हमारा डिज़ाइन है और इस डिज़ाइन में मैं आपको ये जो पूरा प्लॉट है इसके ऊपर बना 3D डिज़ाइन दिखाने वाला हूँ। अभी इसको मैं एक बार कंप्लीट आपको दिखा देता हूँ। जो बाउंड्री आप देख सकते हैं, चारों तरफ से बाउंड्री यहाँ पे दिखा दी है मैंने आपको। और जो पीछे का स्पेस है वो भी आप देख सकते हैं। पीछे चाहें तो इसमें आप दरवाज़ा लगा सकते हैं, लेकिन अभी हमने इसमें लगा के आपको नहीं दिखाया है। ये जो डिज़ाइन बना हुआ है इकतीस बाई तैंतालीस के अंदर बना हुआ, जो अंदर का डिज़ाइन है, बाउंड्री इससे एक्स्ट्रा रहेगी। तो बात कर लेते हैं डिज़ाइन के अंदर की, इसके अंदर क्या-क्या बना है वो मैं दिखा देता हूँ। ये जो ऊपर देख रहे हैं ये ममटी है, यहाँ से सीढ़ियाँ हमारी ऊपर आएंगी और बारिश का पानी अंदर ना जाए इसके लिए ऊपर से इसको कवर कर दिया गया है। तो चलिए आपको दिखा देता हूँ एक एक परत हटा के इसकी। ये देख सकते हैं आप, यहाँ से सीढ़ियाँ आप देख सकते हैं और इसका पूरा मैं पोर्शन जो ऊपर का वो हटा देता हूँ। तो ये हमारा ग्राउंड फ्लोर का जो पूरा सेटअप रहेगा। इसके अंदर क्या-क्या है वो दिखा देता हूँ। यहाँ से हमारा मुख्य दरवाज़ा रहेगा घर के अंदर जाने के लिए और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पोर्च रहेगा, आप यहाँ पे कार भी पार्क कर सकते हैं चाहे तो। और यहीं से अंदर जाने का रास्ता रहेगा। एक ये जो हमारा गेस्ट रूम रहेगा इसका दरवाज़ा यहाँ से रहेगा और जो दूसरा हमारा पर्सनल बेडरूम रहेगा उसका दरवाज़ा यहाँ से रहेगा। आप चाहें तो इनका दरवाज़ा अंदर से भी लगा सकते हैं। उसके बाद ये हमारा अंदर जाने के लिए पैसेज होगा। अंदर जाते ही हमारा ये हॉल है यहाँ पे और यहाँ पे एक तरफ किचन होगा आपका, दूसरी तरफ आपका टॉयलेट बाथरूम और यहाँ से सीढ़ियाँ हो जाएगी। मैं दिखा देता हूँ, यहाँ से सीढ़ियाँ हो जाएंगी और टॉयलेट बाथरूम आपके यहाँ पे बन जाएंगे। पीछे के डिज़ाइन की अगर हम बात करें तो पीछे दो बेडरूम है और यहाँ पे देखिए दोनों बेडरूम में यहाँ पे अलमारी इसके अंदर की तरफ कर दी गई है और यहाँ पे बाहर की तरफ अलमारी आप बनवा सकते हैं। और जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में बताया था, आप चाहें तो पीछे की तरफ भी दरवाज़ा लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। तो ये हमारा ग्राउंड फ्लोर का डिज़ाइन है और जो सीढ़ियाँ यहाँ पे ग्लास पैनल हमने दिया है पूरा तक मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखेंगे आप थोड़ा सा यहाँ तक ये पूरा, और इसको पूरा अगर हम कवर अप करें तो यहाँ पे पूरा कवर अप हो जाता है। फ्रंट की डिजाइनिंग की बात करें तो फ्रंट में आप रेलिंग लगा सकते हैं, स्लैब के जो डिजाइन है वो बना सकते हैं। तो ये हमारा डिजाइन है। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और दोस्तों वीडियो में मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और इसी तरीके के डिज़ाइन बनवाने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा WhatsApp नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।